दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आप सभी को एक ऐसी मार्केटिंग स्ट्रेटीजी बताऊँगा जो आज की डेट में सारी बड़ी ब्रैंड्स कर रही है और सबसे कम कोस्ट में अपनी ऑनलाइन मार्केटिंग कर रही है नमस्कार दोस्तो मैं हूँ लक्षित सेथिया आप देख रहे है शुशल सेलर अकेटमी और इस वीडियो में मैं आप सभी को वाट्साप एड्स के उपर पूरी इन्फोर्मेशन दूंगा इस वीडियो में मैं मेजरली तीन चीज कवर करूँगा सबसे पहली चीज की वाट्साप एड्स आखिर में होती क्या है किस तरीके से वर्क करती है फिर हम समझेगे कि क्या प्रोसेस है वाट्साप एड्स को लगाने का जिसमों मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखा हुआ और तीसरा हम समझेगे कि कैसे ये बड़ी कमपनिया वाट्साप एड्स को यूज करती है कि ये WhatsApp ads आखिर होती क्या है? क्या आपने पहले WhatsApp ads देखा है? नहीं, actual में WhatsApp ads WhatsApp पे नहीं होती, लेकिन WhatsApp ads लगती है Facebook और Instagram पे और Facebook और Instagram पे जो campaigns चलते हैं, जो advertisement चलती है वहाँ से लोग redirect होके WhatsApp पे आते हैं इस चीज़ को बोलते है WhatsApp Ads, जैसे आपने देखा ही होगा Facebook ए Instagram पे जो Ad चलती है उस पर generally लोग क्लिक करते हैं, तो किसी website पे जाते हैं, लेकिन WhatsApp Ads में अगर कोई भी Ads में क्लिक करते हैं तो वो सीधा आ जाता है WhatsApp पे ये पहले possible नहीं था, इसको कोई hack से करना पड़ता था, लेकिन अब Facebook ने officially CTWA Click to WhatsApp Ads का feature launch कर दिया है, जिससे आप सीधा Facebook में Ads चला के अपने customers को सीधा WhatsApp तक किला सकते हो WhatsApp पे उनके साथ chatting करके easily आप sales कर सकते हो और customer को और अच्छा customer बना सकते हो, मतलब recurring sales कर सकते हो आप यह मत सोचना कि कोई person bad के, you know, इतने सारे customers को chat करेगा, नहीं, यह एक computerized automated system बना के रखते हैं जिससे जितने भी customers आते हैं WhatsApp पे उनको automated messages जाते हैं WhatsApp पे, तो किसी sales person को bad के हर एक customer को नहीं लिखना पड़ता यह customer के question के हिसाब से automated system एक appropriate reply customer को automatic भेज़ देता है और इस चीज़ को कहते हैं CTWA जैसे की मैंने बताए click to WhatsApp ads तो मैं आपको सबसे पहले flow बता देता हूँ कि किस तरीके से यह ads work करती है सबसे पहले हम Facebook और Instagram में ad लगाते हैं ads जितनी भी जो traffic है वो आपके WhatsApp पे जाती है अब WhatsApp भी दो प्रकार का होता है सबसे पहले जब कोई business initially start करते है तो उनके पास WhatsApp business API नहीं होती वो normal WhatsApp business account को ही अपने Facebook page से connect करते है और वहाँ पे सारी leads ले के आता है मतलब मान के चल दीजिए कि अगर कोई MSME है या micro entrepreneur है जिनकी खुद की website नहीं है जिनके खुद का company registration नहीं है जिनके पास WhatsApp business API नहीं है जो बड़े level पे काम नहीं कर रहे है जिनको छोटे level से ही leads से ही है चोटे level पे testing करना है तो वो normal WhatsApp business app है उस पे अपनी leads को ले के आते हैं तो आप normal WhatsApp business को भी अपने Facebook business page से connect कर सकते हैं और उसके उपर add लगा सकते हैं मतलब जब क्या होगा कि जो भी Facebook से audience आईगी वो आपके normal WhatsApp business पे आईगी आपके phone पे आईगी या फिर आप desktop पे अपना जो normal WhatsApp business चलाते हैं वहाँ पे आपको leads आईगी लेकिन आप अगर संपनी है आप इसको बड़े लेवल पर करना चाते हैं और successfully करना चाते हैं आप इसको automated तरीकी से करना चाते हैं और सबसे ज़्यादा इससे potential निकालना चाते हैं तो आपके लिए WhatsApp business API होना बहुत ज़रूरी है मैं बोलूँगा WhatsApp अगर आप ads चला रहे हो तो आप normal WhatsApp के साथ चलाओगे तो आपको खाली उसका 10% ही benefit मिलेगा आप जब वापस WhatsApp business API के साथ चलाओगे तो आप वापस retarget कर सकते हो जादा अच्छे से chat कर सकते हो पूरी पूरी team create कर सकते हो एक आपके पास पूरा system रहेगा leads manage करनेगा तो यह बहुत important है कि आपके पास WhatsApp business API हो लेकिन WhatsApp business API के लिए documents होगा भी चाहिए कि आपका company registration होना चाहिए आपके पास website होनी चाहिए आपके पास proper सारे documents होना चाहिए तो यह दो चीज़े हैं WhatsApp business API है और WhatsApp normal application जहां पर आप leads को लाते हो और फिर third process पर आप leads को automatic response भेशते हो उनसे बात करते हो और उनको convert करते हो और फिर आप उनका data base सेव करके बार-बार उनको retargeting करते हो तिर तीन step का process है I hope आप सभी को clear हो गया होगा अब मैं बताता हूँ कि setup किस तरीके से करना है सबसे पहला process तो यह है कि आपको WhatsApp business को या फिर WhatsApp business API को अपने Facebook page के साथ connect करना है अब इसको करने के लिए आप अपने Facebook page में जाए settings में जाए settings में आपको WhatsApp का option दिख जाएगा WhatsApp पे जाए और वहाँ से simply अपने number डालके connect कर लिजे अब second step है कि आपको Facebook ads manager पे जाना है तो simply आप Google पे जाएए टाइप किजिए कि Facebook ads manager आपके सामने Facebook ads manager की link आजएगी आपको simply उस पे क्लिक करना है अपने account से आपको sign in करना है और जो भी page है उससे आपको advertisement लगाना है तो आप जब properly login कर लोगे तो आपको कुछ इस तरीके का page दिखेगा अपना यहाँ पर आपको create के button पे click करना है create के button पे click करने के बाद आपको यहाँ पे engagement वाली ads को चूज करना है objective में याद रखीए का यह बहुत ज़रूरी है traffic ad को अब चूज नहीं करना है आपको करना है engagement वाली ads को फिर आप वहाँ पे अपना campaign का अपना budget डाल सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे conversion के button पे select करना है और उसके बाद messaging apps में जा करके whatsapp को select कर लेना है उसके बाद third process सबसे important है यहाँ पर आपको अपनी audience select करना है सबसे पहले कि वही कौन सी आपकी ideal audience है suppose अगर मेरी ideal audience है women's की जिनकी age 23 से लेकर के 30 के बीच में तो मैं उसी age bracket वाली women's को target करूँगा तो इसमें क्या होगा men's को ads नहीं दिखेगी आप interest की basis पर भी कर सकते हो मतलब आपकी audience मतलब जिनको यह ads दिखेगी उनका कोई particular interest है तो आप वो भी यहाँ पर डाल सकते हो तो यहाँ पर suppose अगर में को ऐसे लोगों को लाना है जो online shopping में ही interested है तो यहाँ मैं interest पर online shopping लिखूंगा में को ऐसे लोग मिल लेंगे जो online shopping में ही interested है Facebook उनी को ही ads दिखाएगा तो में को बहुत relevant audience आईगी और जितनी relevant आपकी audience आईगी आपको उतना अच्छा conversion होगा उतनी जादा आपकी sales होगी उतना जादा पैसे कमाऊगे audience select करने के बाद आता है placement select करने का option तो यहाँ पर एक automatic placement होती है एक manual placement होती है आप stories पर दिखाना चाहते हैं कि आप feeds में दिखाना चाहते हैं तो अलग अलग जगाए है feeds का feeds भी select कर लेजिए और देखी कि आपकी ideal audience कौन से platform पे जादा है Facebook पे जादा है कि Instagram पे जादा है अगर आपको लगता है कि Facebook पे आपकी audience नहीं है Facebook को मत करना सरहे खाली Instagram पे ads चलाना जितना accurate आप अपनी placement define करेंगे उतनी अच्छी leads आपको मिलेगी अब इसके बाद simply आगे जाके आप अपना content डाल दीजी जिसको लोग देखेंगे और click करके आएंगे content आप simply canvas से बना सकते हैं बहुत अच्छे content है या फिर मैं आपको recommend करता हूँ कि किसी अच्छे graphic designer से ही बनाईए और ऐसा उसमें keyword रखिए कि लोग देख के उसमें click करें आपको बहुत जादा भरना नहीं है content में आपको तीन से चार लाइन लिखना है एकदम main main point लिखना है ऐसा content होना चाहिए कि जो आपकी product या service पे इंट्रेस्टेड हो वो definitely उसमें click करें उसके बाद एक अच्छा सा title और description लिखिए अपने आड का ताकि लोग एकदम clearly समझ जाए कि किस चीज का आपका business है और simply ads को publish कर दीजे अच्छा हाँ एक चीज याद रखना आपको वही Facebook में पैसे भी डालना है Facebook में पैसे डालने के लिए आप पहले Facebook के wallet पे जाईए और वहाँ पे आप अपना recharge कर दीजे मैं आपको recommend करूँगा कि आप 5-6 रुपे से चालू कीजे और जैसे जैसे आपको जादा अच्छे responses मिलते जाते हैं आप अपना budget increase करते जाईए अगर आप Facebook के wallet पे पैसा नहीं डालोगे तो आपकी ads भी नहीं चलेगी तो यह एकदम simple सा process है click to whatsapp ads लगाने का लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी जो लोगों की confusion होती है वो यह होती है कि हम क्या normal whatsapp यूज करे कि या whatsapp business API यूज करे तो देखो अगर आपका छूटे level का business है आप just whatsapp ads चालू कर रहे हैं आपके पास documents उतनी नहीं है आपकी company नहीं है आपकी website नहीं है normal whatsapp business app यूज किए लेकिन अगर आप अपने business को grow करना चाते हैं actual में आप whatsapp ads का पूरा potential निकालना चाते हैं आप अपनी बड़ी company बनाना चाते हैं तो आप whatsapp business API यूज कीजिए क्योंकि यहीं सही आप आगे का game खेल सकते हैं ads लगाना ये सारी चीज़े करना ये सिर्फ 10% है 90% चीज होती है कि किस तरीके से आप customers के साथ engage करते हो कैसे आप उनको automated response भेशते हो किस तरीके से आप सारे लोगों को manage करते हो अगर ये आपका successfully हो गया जबी आप एक proper whatsapp ads execute कर पाऊगे देखें मैं आप सभी को अपने computer पे ले जाता हूँ कि किस तरीके से हम whatsapp ads चलाके अपनी leads को manage करते हैं तो देखें ये मेरा interact का panel है यहाँ पर आप देख सकते हैं इतनी सारी leads मुझे आई हुई है यहाँ पर आप देख सकते हैं 1200 से जादा लोग अभी मेरे पास open है बारा सो से जादा लोगों ने मुझे query भेजिए ये हमारे youtube से भी आते हैं प्लस whatsapp ads से भी आते हैं तो यहाँ पर continuously लोग आते जाते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास बहुत सारे team members भी है अमरपाल है, अंजली है, अंकित है, आयूश है, कुलदीप है तो यह मेरे जितने भी team members है यह continuously हमारे whatsapp API पर जितने भी लोग आते हैं उनको response करते जाते हैं तो इस तरीके से आप किसी भी chat को assign कर सकते हो मैं easily देखते रहता हूँ कि कौल सा sales person किस तरीके से customer के साथ chat कर रहा है अगर में को suppose इस chat को किसी और person को भी assign करना है तो मैं इधर से easily assign कर सकता हूँ अगर suppose मेरे पास customer की query किसी specific product के लिए आती है और उस specific product के लिए मैं को किसी specific person को assign करना है तो भी मैं यहाँ से easily assign कर सकता हूँ और जैसे ही इनके साथ chat खतम हो गई तो मैं यहाँ पे close chat कर दूँगा और यहाँ पे मैं देख भी सकता हूँ कि भई मेरा जो agent है मतलब मेरी जो sales team है वो किस तरीके से chat कर रही है customer के साथ सही तरीके से response कर रही है कि नहीं कर रही है तो मैं पूरा supervise कर सकता हूँ अच्छे से तो interact में फीचर है कि यहाँ पे आप unlimited अपने team members को ला के register कर सकते हो तो आपके अंदर जितने भी sales ओले लोग हैं सब आपकी WhatsApp business account को easily manage कर सकते हैं अब क्या होता है देखो शुरू में तो हम क्या करते हैं यहाँ पे आते हैं और यह automation है यहाँ से होता है WhatsApp automation यहाँ से simply हम क्या करते हैं सबसे पहले welcome messages लगा देते हैं तो कोई भी आता है सबसे पहले तो उनको हमारे साइट से एक welcome message चले जाते है welcome message में हम एक proper list वगरा भेज़ देते हैं कि customer किस चीज पर interested है क्या वो हमारे courses पर interested है क्या वो हमारे consultation पर interested है क्या वो हमारे साथ project करने पर interested है तो हम उनको एक option देते हैं कि आप किस चीज में interested हो Suppose customer ने course को choose किया तो अब हम हमारे पास जित्ते भी courses है हम उनकी link एक बार में भेज देते हैं और उनसे पूछते हैं कि अब आप बताईए कि आप किस course में interested है हमारे पास चार अलग-अलग type की courses है फिर customer जो है जिस भी course में interested है उसके बारे में बताता है तो इससे क्या होता है customer पूरा filter हो जाता है और हमको पता चल जाता है कि आखिर में customer किस product पे interested है जब वो end में आ जाता है तब हमारा जो sales person है वो specifically उनको उस product के बारे में बताते हैं convince करते हैं अगर उनको कोई doubt है, queries है तो वो solve करते हैं और सबसे important चीज़ यहाँ पर आके notes बना लेते हैं उनको और उनको tag कर लेते हैं जैसे ये कोई person है ये हमारा social commerce website के उपर interested है तो इनको हमने एक tag लगा दिया अब जितने भी लोग social commerce website पर interested है वो इस tag के अंदर आ गए तो हो सकता है ऐसे 200-300 लोग होंगे जो इस tag के अंदर अभी होंगे ऐसी ही अब आपको एक बार तो आप उनसे बात कर लेते हो और एक बार में हर कोई product नहीं खरीतता एक बार में लोग पूछने आते हैं आपसे बात करने आते हैं थोड़ा सा उनको trust चाहिए रहते है फिर major game कहां शुरू होता है जब आप यहां आके उनको notification भेशते हो और बल्क में WhatsApp भेशते हो वहाँ पे अब आप इस चीज को देखो और आप चौक जाओगे इस data को देखके मैंने 9619 लोगों को WhatsApp messages भेजा था जिसमें 9538 लोगों को WhatsApp message गया बहुत बड़ी बात है न ये भी 94% लोगों को deliver हुआ अपने आप में बहुत बड़ी बात है email marketing, SMS marketing में ये possible ही नहीं है फिर उसके बाद 74% लोगों ने read किया उस message को और उसके बाद 8% लोगों ने reply किया आपको पता है ये चीज email marketing में 007% होती है बहुत अच्छा email marketing campaign हुआ तो भी 1 या 2% होता है और आप देखेंगे और पहले की campaigns देखेंगे तो उनमें और अच्छा record है जैसे आप यहाँ पे देखिए हमने 11,000 लोग को बेजा है और 82% लोगों ने read किया है यहाँ पे हमने 2,500 लोगों को बेजा तो almost 87% लोगों ने read किया है तो इस तरीके से हम अपना campaign भेजते रहते हैं और इस सबसे ज़ादा अच्छा response आता है क्योंकि WhatsApp है जाहिर सी बात है यार WhatsApp पे हर कोई active होता है WhatsApp पे थोड़ा personally आप connect भी कर सकते हो personalized messages भी यहाँ पर पोरे option है भेज सकते हो और अगर आप इंटरेक्ट से connect करके WhatsApp ads run करते हैं तो आपको exact आपकी customer की analytics मिल लाएगी जैसे कि आपका customer exactly कौन से post पे click करके आपके पास आया है कहाँ पे जाके exactly उस customer की conversation खतम होती है उसका पूरा data आपको मिल लाएगा इससे आप अपने customers को अच्छे से समझ सकोगे अपने campaign को अच्छे से समझ सकोगे और बहतर तरीके से targeting भी कर सकोगे यह analytics है यह आपको facebook ads manager पे भी देखने को नहीं मिलेगी यह आपको direct interact में देखने को मिलेगा और आपको हर level पे समझ आ जाएगा कि customer किस तरीके से आपके funnel पे आया है किस तरीके से use करना interact को उसकी link में आपको नीचे description पे दिदूँगा बट यह important चीज है कि जब आप click to whatsapp ad या फिर facebook में add run करते हो तो आपके पास whatsapp business API होना जरूरी है जब ही आप retargeting कर सकते हो normal whatsapp पे आए तो फिर आपको retargeting करने में थोड़ी सी problem होगी फिर आपको कोई hack use करना पड़ेगा जिसके थूँँग आप कुछ करोगे अगर आपकी company है आपके पास website है आपके पास budget है आपके पास proper documentation है आप पूरा official work कर रहे है तो मैं आपको recommend करूँँगा कि आप interact को use करो whatsapp business API को use करो और सबसे low cost marketing करो जहां से आपकी guaranteed सबसे ज़ादा sales आईगी यह मैं नहीं यह data बोलता है तो पता है ऐजा business order जब भी मैं को देखना होता है कि भाई मेरी पूरी की पूरी sales team कैसे काम कर रही है कितना पैसा हम generate कर रहे हैं कितने लोगों को हम successfully sales कर रहे हैं तो मैं सिर्फ interact पे जाता हूँ analytics पे देखता हूँ और यहां से मुझे पता चल दाता है कि कितने conversation हुए हैं कितने लोग को response हुए हैं कितने लोगों की queries resolve हुई है तो business को analyze करने लिए जो भी data है वो यहां आपको पता चल दाता है आप भी relax हो जाते हूँ कि आपको बहुत जादा अंदर नहीं बुसना आपको सिर्फ दूर से ये data देखना है और आपको समझ जाएगा कि हाँ आपकी organization की sales किस तरीके से function कर दिया एक और एक बहुत बड़ी आ फीचर है जिसके बारे में बताना भूल गया है जब आप customer से chat करते हो तो हर बाय ऐसा नहीं होता कि customer direct जाके आपकी website से खरीदता है अक्सर यह होता है कि इंडिया में लोग negotiate करते हैं, bargaining करते हैं तो यहाँ पे आप उनको customize तरीके से भी पैसा ले सकते हो उनसे तो यहाँ पे payment link option है आप अपने interact के account को Razer Pay के account से integrate कर सकते हो तो क्या होगा, यह feature आपका enable हो जाएगा और आप suppose यहाँ पे आपको payment link देना है 1000 रुपए की suppose 1500 रुपए का product था, आपने 500 रुपए discount कर दिया तो आपको 1000 रुपए की link देना है, आप simply यहाँ पे 1000 रुपए type कीजिए UPI link देना है की standard payment link देना है, यह आप select कर लिजे और यहाँ पे generate payment link कर दिजे जैसी आप करेंगे, देखो यहाँ पे एक Razer Pay की payment link generate होगी आपको सिर्फ इसको copy करना है, या फिर आपको simply send कर देना है जैसी आप send करेंगे, यह आपके customer को एक payment link चले जाएगी customer directly वहाँ से payment कर देगा, और यही पे directly customer को एक notification भी आए जाएगी कि your payment has been received, तो मतलब इतना simple हो गया है कि अगर आपके पास WhatsApp business API है तो आप easily sales कर सकते हो, और Interact तो ऐसा platform है, जो I think geohaptic company है उनका platform है, तो India में सबसे जादा reliable है, इसको आप easily use कर सकते हैं, हम भी इसी को use करते हैं बाकि आप देख सकते हैं कि अभी तक कि 29,000 से जादा लोग हमसे Interact पे connect हो चुकिया और इन सब users का मेरे पास data है, खर्चा किस चीज़ का है वो भी मैं आपको बता दू, सबसे पहले तो खर्चा आएगा आपका जो Facebook में आप ads चलाओगे उसका वो आप Facebook को एक पैसा दोगे, advertisement run करने का सेकेंड कर्चा आएगा अगर आप Facebook business API यूज कर रहे हो, Interact को यूज कर रहे हो, तो Interact का दो plans है एक ट्रिपल नाइन का plan है और एक है 24,99 मतलब वही 25,000 रुपे का एक plan है तो यह वाला growth plan जदा बेटर है, हम growth plan ही यूज करते हैं, अगर आप start कर रहे हो, तो आप starter plan भी यूज कर सकते हो अगर आप कोई बड़ी company हो, तो फिर आप इसको भी explore कर सकते हो यहाँ पे आपको 1000 free conversation message मिलेंगे, ठीक है, और आपको ये 1000 message free of cost मिलेंगे बट उसके बाद जब आप देखेंगे, तो आपको हर business initiated conversation का 0.56 पैसा लगेगा business initiated मतलब जब आप अपनी audience को आगे से message भेज रहे हो, तो उसका पैसा आपको 0.56 पैसा लगेगा अब ये बहुत important है, ये उनके लिए बहुत important है, जिनका ROI successfully निकल रहे है अब ये actual में बहुत सस्त है, क्योंकि आप जब 1000 targeted लोगों को WhatsApp message करते हैं, तो आपका sales भी बहुत आती है उसकी इसाब से देखेंगे, तो ये पैसा कुछ भी नहीं है उसके बाद अगर कोई user initiate कर रहा है conversation, तो आपको यहाँ पर 34 पैसा लगेगा और यहाँ पर इस वाले plan में आपको 33 पैसा लगेगा तो आप मोटा मोटी मान के चल लो कि आपको basically 4-5,000 रुपय लगेगा including Facebook advertisement, interact का cost और फिर जो भी आप message, business initiated conversation करेंगे यह उसका जो आपको charge लग रहा है, उसका 5,000 के अंदर आप basic level पे start कर सकते हैं और फिर जैसे जैसे आप grow करते जाएंगे, आप Facebook ads में भी जादा पैसा डालते जाएंगे ताकि जादा leads आएं आपको, और फिर retargeting करने के लिए जो आपका business initiated conversation है उस पे भी जादा पैसा डालिए, मतलब जो broadcast कर रहे हैं, उस पे आप पैसा invest कीजिए तो इस तरीके से आप successfully WhatsApp पे ads लगा सकते हैं और इसी तरीके से बड़ी बड़ी जितनी भी companyya है, वो अपनी advertisement को चला लिए अगर आपको कोई भी doubt है, तो नीचे description पे मेरा number दिया हुआ है, आप कभी भी हमसे contact कर सकते हैं अगर आपको WhatsApp business API registration करना है, तो भी आप हमें इस number पे contact कर सकते हैं हम आपकी मदद कर सकते हैं, WhatsApp business API register करने पे और अगर आपको WhatsApp marketing detail में सिखना है अपने business के लिए, तो हमारा एक proper course है जिसमें हमने पूरे features in track के बारे में, WhatsApp business API कैसे लेते हैं, उसके बारे में WhatsApp marketing किस तरीके से function करती है, उसके बारे में सारी चीज़े एक course के अंदर explain की हुई है हमारा WhatsApp marketing course, इसका भी link पर आपको description पर दे दिया हूँ, इसकी price है one triple nine लेकिन description पर जो link है, अगर आप उससे buy करेंगे, तो आपको 10% off मिल लाएगा I hope आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को like जरूर करना कोई भी doubt है, तो बेव फिकर भाई, comment जरूर करना, हमको reach out करो, हम भी आपकी मदद करेंगे और हाँ, इसी तरीके की वीडियो रेगुलर्ली देखने के लिए एक चीज़ तो बनता है सब्सक्राइब, Social Seller Academy को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आप सभी इस तरीके की वीडियो बनाता हो मिलते हैं अगली वीडियो में